नमस्ते बच्चों, मेरा नाम है शालिनी। आप कैसे हैं ये नहीं पूछूँगी, क्योंकि मैं जानती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत प्यारे हैं। आप मुझे एक बात बताइए, आपको कविताएँ सुनना अच्छा लगता है ना? मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारी सी कविता लाई हूँ जो मैं आपको सुनवाऊँगी, लेकिन उससे पहले आप मुझे ये बताइए कि आपको दुनिया कैसी लगती है? दुनिया क्या होती है? <laughs> जिस ग्रह पर हम रहते हैं उस पर रहने वाले सभी जीव जंतु, प्राणी, वातावरण, ये सब हमारी दुनिया है। इसी तरह से बहुत से लोग कहेंगे कि दुनिया गोल होती है, कुछ कहेंगे कि दुनिया बहुत बड़ी होती है और कुछ कहेंगे कि दुनिया बहुत प्यारी होती है और सुंदर होती है। इसी तरह आपके जैसी एक प्यारी बच्ची को दुनिया बहुत ही सुंदर और बहुत प्यारी लगती है, इसीलिए वो आज यहाँ हमारे साथ है और उसे कविताएँ सुनना और सुनाना भी बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए मिलते हैं शानवी से। शानवी, सबको नमस्ते बोलो।
नमस्ते।
तो शानवी, आपको वो वाली कविता याद है ना जो आपने मुझे सुनाई थी? तो चलो सबको सुना दो।
मुझे हवा प्यारी लगती है और सूरज और बारिश भी।
हम्म, मुझे हवा प्यारी लगती है, आपको भी लगती है ना? और सूरज और बारिश भी हम सबको प्यारे लगते हैं। तो आप भी मेरे साथ कहिए, मुझे हवा प्यारी लगती है और सूरज और बारिश भी। आगे।
मुझे चिड़िया प्यारी लगती है और जानवर और मछलियाँ भी।
हम्म, आप सबको भी चिड़िया और जानवर और मछलियाँ सभी बहुत अच्छे लगते होंगे। तो बोलिए ना, मुझे चिड़िया प्यारी लगती है और जानवर और मछलियाँ भी। फिर?
मुझे फूल प्यारे लगते हैं और फल भी।
हम्म, आपको भी फूल और फल अच्छे लगते हैं, तो बोलिए ना, मुझे फूल प्यारे लगते हैं और फल भी। आगे।
मुझे अपनी किताबें अच्छी लगती हैं और अपने कपड़े, अपने खिलौने भी।
हम्म, तो आप सबको भी अपनी ये सारी चीजें बहुत पसंद होंगी ना, अपनी किताबें, अपने कपड़े, अपने खिलौने। तो बोलिए मेरे और शानवी के साथ, मुझे अपनी किताबें अच्छी लगती हैं और अपने कपड़े और खिलौने भी।
आगे।
मुझे माँ और बापू प्यारे लगते हैं और अपने भाई और बहन भी।
हम्म, आपको भी अपने माँ बाप, अपने भाई बहन सबसे बहुत प्यार होगा, है ना? तो बोलिए, मुझे माँ और बाप प्यारे लगते हैं और अपने भाई और बहन भी।
मुझे सारी दुनिया प्यारी लगती है।
हम्म, इन सबको मिलाकर मुझे सारी दुनिया प्यारी लगती है। शानवी ने इतनी खूबसूरत कविता आपको सुनाई, मुझे पता है आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तो चलिए, अब कविता तो हमने सुन ली, अब थोड़ी सी बातचीत हो जाए। आपको इनमें से क्या अच्छा लगता है और क्यों? शानवी, बताओ तो यहाँ पर किन किन चीजों के नाम दिए गए हैं?
हवा, बारिश, फल, फूल, खिलौने, धरती।
फल। हम्म, इसके अतिरिक्त आपको क्या अच्छा लगता है? यहाँ दिए गए वाक्य को पूरा कीजिए। मुझे अच्छे लगते हैं रिक्त स्थान। अपने मित्रों से भी पूछिए कि उन्हें क्या अच्छा लगता है। कहानी में आए प्यारी शब्द पर गोला लगाइए और लिखिए। अब हम खेलेंगे खेल। कौन सा खेल?
शब्दों का खेल।
शब्दों का खेल। अपने शिक्षक की सहायता से यहाँ दिए गए शब्दों को पढ़ें। पहली ध्वनि पहचानिए। दिए गए विकल्प हैं। कौन-कौन से विकल्प हैं शानवी?
धनुष, फूल, खेल, फल, खिलौने।
हम्म, हम्म, फल, हम्म, हम्म, ख, फ और धा की ध्वनियां वाले अन्य शब्द बताइए। ये ध्वनियां शब्द में कहीं भी हो सकती हैं, है ना शानवी? अच्छा शानवी, आप चित्र बनाती हो? कौन-कौन से चित्र बनाती हो?
फल, फूल, धनुष,
हम्म, हम्म, और उनमें रंग भी भरती होगी, वो बहुत सुंदर लगते होंगे, है ना? ओके, तो आप भी चित्र बनाते हैं। सुंदर सुंदर चित्र कितने अच्छे लगते हैं ना? यहाँ भी आपके लिए एक सुंदर सा चित्र दिया गया है, hari-bhari दुनिया का। इसमें चारों ओर हरियाली है और तरह-तरह के पशु पक्षी भी हैं। आप देखकर बताइए कि इस चित्र में कौन-कौन से पशु पक्षी नजर आते हैं। आपने पहचान लिया ना कि चित्र में कौन-कौन है? क्यों शानवी, कौन-कौन है चित्र में?
पशु, पक्षु।
पशु जैसे गाय और हम्म, हम आपको बताएंगे नहीं क्योंकि आपको पहचान कर बताना है, ठीक है? अब हम एक और खेल खेलते हैं, ठीक है शानवी? तैयार हो? हम्म।
इसमें आपको चित्र पहचान कर नाम लिखना है, ठीक है? और यहाँ पर जानवर और पक्षियों के चित्र हैं, पहचानिए तो ये कौन है और इनके नाम लिखिए। जैसे पहला चित्र है किसका? बताओ शानवी। पहला चित्र है मोर का। <laughs> आप भूल गए है ना? तो बच्चों, आपको बाकी के चित्र पहचान कर बताना है कि उनके नाम क्या-क्या हैं। अब ये चित्र देखकर नाम बताएं और पढ़ने का प्रयास करें। जैसे कि पहला चित्र किसका है शानवी? किसका है चित्र बताओ तो?
गाय का।
हम्म, बाकी आपको पहचानना है। तो शानवी, आपने जो कविता सुनाई ना, मुझे तो वो बहुत पसंद आई और मुझे लगता है हमारे साथ के बच्चों को भी बहुत पसंद आई होगी, है ना? आपने भी यहाँ पर बहुत कुछ सीखा होगा, आपको कैसा लगा?
मुझे बहुत अच्छा लगा।
जैसे क्या-क्या अच्छा लगा?
मुझे हवा प्यारी लगती है, समुद्र, barish.
हम्म, आपको दुनिया में जो भी चीज़ें हैं वो बहुत प्यारी लगती हैं, है ना?
हम्म।
तो ऐसी और भी कविताएं होंगी आपके पास जो आप बच्चों को सुनाना चाहोगे, लेकिन हम उसे फिर कभी सुनाएंगे। आज हमें बहुत मज़ा आया, ठीक है?
ओके।
तो बच्चों, आज का हमारा ये पाठ यहीं पर समाप्त होता है। हम आपके साथ मिलेंगे एक और नए पाठ और कुछ नई रोचक जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आप इस पाठ को समझिए और उस कविता को गुनगुनाइए जो आपको शानवी ने सुनाई है। तब तक के लिए टाटा।